नमस्कार, आप देख रहे हैं india news InKhabar। मैं हूं आपके साथ आशीष राजेंद्र कुमार। भारत बनाम वेस्टइंडीज के बीच तीन वनडे मैचों की सीरीज का दूसरा मुकाबला टीम इंडिया ने उनसठ रनों से जीत लिया है। जी हां, दूसरे मुकाबले में भारत ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी की और वेस्टइंडीज के सामने 280 रनों का लक्ष्य रखा। इस लक्ष्य में भारतीय टीम की तरफ से विराट कोहली ने 120 रनों की शानदार पारी खेली और अपनी इस पारी के लिए कोहली को मैन ऑफ द मैच भी चुना गया। इसके अलावा श्रेयस अय्यर ने भी इकहत्तर रन बनाए। इस दौरान उन्होंने अपने वनडे करियर का तीसरा शतक भी पूरा किया। वेस्टइंडीज के सामने दो सौ अस्सी रनों का लक्ष्य था तो लग रहा था कहीं ना कहीं वेस्टइंडीज की टीम ये टारगेट आसानी से अचीव कर लेगी, क्योंकि जिस तरीके के खिलाड़ी उस टीम में हैं, क्रिस गेल हो, एविन लुईस हो या फिर हेटमायर हो या फिर शाई होप हो, तो लग रहा था कि कहीं ना कहीं पचास ओवर में वेस्टइंडीज़ के सामने ये टारगेट थोड़ा भारत की तरफ से छोटा साबित हो सकता है। लेकिन देखा यह गया कि वेस्टइंडीज़ की टीम इस लक्ष्य को पार नहीं कर पाई और दो सौ दस रन पर जाकर सिमट गई और मैच को गंवा बैठी, क्योंकि बारिश ने एक बार फिर इस मैच में खलल डाली। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि बारिश मैच में अहम रोल अदा करेगी, क्योंकि भारतीय पारी के पैंतालीसवें ओवर में बारिश आई थी तो पच्चीस मिनट के लिए खेल रुका और उसके बाद खेल शुरू हुआ, जिसके कारण टीम इंडिया 50 ओवर में दो सौ उन्यासी रन बना पाई। ऐसे में जब लक्ष्य का पीछा कर रही वेस्टइंडीज़ तो उसके एक सौ अस्सी रन पर छः विकेट गिर गए और बारिश दोबारा आई, जिसके बदौलत डकवर्थ लुईस के तहत बयालीस ओवर में वेस्टइंडीज़ के सामने दो सौ बहत्तर रनों का लक्ष्य था, लेकिन वेस्टइंडीज़ इस टारगेट को अचीव नहीं कर पाई, दो सौ दस रन पर ऑल आउट हो गई। भारतीय टीम की तरफ से स्विंग के सरताज कहे जाने वाले भुवनेश्वर कुमार ने चार विकेट लिए। भुवी की गेंदबाजी इतनी अच्छी थी कि जिससे पूरी वेस्टइंडीज़ की टीम उभर नहीं पाई। वहीं बात करें वेस्टइंडीज़ की टीम के बारे में तो एविन लुईस ने सबसे ज़्यादा पैंसठ रन बनाए। उनके अलावा मध्य क्रम में पूरन निकोलस पूरन ने भी चालीस रनों की पारी खेली, लेकिन और कोई बल्लेबाज अपनी टीम के लिए कुछ खास प्रभाव नहीं डाल पाया। कोहली ने इस मैच में काफ़ी रिकॉर्ड भी बनाए, क्योंकि कोहली वेस्टइंडीज़ के खिलाफ सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले इकलौते विश्व के खिलाड़ी बने। उन्होंने छब्बीस साल पुराना जावेद मियांदाद का रिकॉर्ड भी तोड़ा और इस तरीके से कोहली ने शतक भी पूरा किया, बयालीसवां शतक पूरा किया और देश दुनिया के पूरे शतक मतलब जो सर्वाधिक शतक लगाने के मामले में कोहली दूसरे नंबर पर आ गए। उनसे आगे अब केवल सचिन तेंदुलकर हैं, लेकिन जिस तरीके से फॉर्म में कोहली खेल रहे हैं और गुजर रहे हैं, मुझे नहीं लगता कि तेंदुलकर का रिकॉर्ड जो कोहली के सामने है वो जल्द ही टूटने वाला है। इसके अलावा कोहली ने सौरव गांगुली को भी भारतीय टीम के जो सबसे अधिक रन बनाने वाले बल्लेबाज हैं उनके मामले में भी पीछे छोड़ दिया और विश्व के सातवें यानी आठवें नंबर पर कोहली सबसे अधिक रन बनाने के मामले में वनडे में पहुँच गए हैं। कोहली ने गांगुली के रिकॉर्ड को तोड़ने के साथ साथ कई सारे रिकॉर्ड इस मैच में बनाए, क्योंकि जो उनका बैटिंग औसत है तो जो कि विश्व के सबसे अधिक रन बनाने वाले वनडे अंतर्राष्ट्रीय बल्लेबाज हैं उनकी सूची में सबसे अच्छा है, क्योंकि जितने भी बल्लेबाज रहे हैं उन्होंने ये कारनामा चार सौ, साढ़े तीन सौ या सवा तीन सौ के आसपास में किया है, लेकिन कोहली ने ये कारनामा मात्र दो सौ अड़तीस मैचों में कर दिया है। अब देखना ये हुआ कि चौदह अगस्त को इस सीरीज़ का तीसरा मुकाबला खेला जाना है, तो टीम इंडिया क्या उस मुकाबले को जीत कर इस सीरीज़ में दो जीरो से अजय बढ़त बनाकर सीरीज़ को अपने नाम कर पाती है या नहीं, या फिर वेस्टइंडीज़ की टीम उस आखिरी मैच में वापसी करती है या नहीं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके अपने ओपिनियन दें। साथ ही हमारे चैनल InKhabar को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।